हे नमस्कार दोस्तों, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर आपके अपने ही YouTube channel passport helpline पे, जहां पे आपको passport application, documentation, police verification के साथ साथ अलग अलग कंट्रीज के वीज़ा और पासपोर्ट के बारे में प्रॉपर रूप से जानकारी दी जाती है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आठ उन ऐसे रीजंस के बारे में जिसके कारण जो है आपका पासपोर्ट का एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट कर दिया जाता है, आपको पासपोर्ट देने से मना कर दिया जाता है। वैसे तो दोस्तों, एक पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना, पासपोर्ट पाना, हाथ में लेना, ये हम सभी भारतीयों का जो है अपना एक फ्रीडम है, अपना एक आज़ादी है, साथ ही साथ आपका अधिकार भी है। लेकिन इसके साथ साथ जो है गाइज, यहाँ पे कुछ नियम और कुछ शर्तें भी हैं जो कि भारत सरकार के द्वारा बनाई गई हैं। अगर आप उन शर्तों पे खरे उतरते हैं तभी आप पासपोर्ट के लिए अप्लाई करेंगे और आपका जो एप्लीकेशन है वो प्रोसेस होगा और आपके हाथ में आपका अपना पासपोर्ट आ जाएगा। लेकिन अगर कुछ यहाँ पे कुछ ऐसे नियम और शर्तें हैं जिसके ऊपर अगर आप खरे नहीं उतरते हैं तो आपको पासपोर्ट देने से मना किया जा सकता है, आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा और आप भविष्य में कभी भी अपनी ज़िंदगी में पासपोर्ट के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। सो दोस्तों, अगर आपका पासपोर्ट ऑलरेडी बन चुका है फिर भी जो है ये आठ जो बातें हैं ये आपको ध्यान में रखना चाहिए ताकि आगे जाकर कोई आपका रिश्तेदार या फिर आपके रिलेटिव जो हैं वो पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना चाहें तो आप उनको सही जानकारी दे सकते हैं। सो दोस्तों, चलिए अब बातें कर लेते हैं आठ उन ऐसे पॉइंट का जिनको लेकर जो है आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकता है या हो सकता नहीं है, मैं तो बोलूँगा कि हंड्रेड परसेंट वो कंफर्म ही हो जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहला आता है सिटीजनशिप, नागरिकता। यहाँ पे मतलब यह है दोस्तों कि जो भी अप्लाई करता है, जिसने भी नए पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया है, वो भारत का ही नागरिक होना चाहिए। अगर वो विदेशी है, अगर वो वेरिफिकेशन में ये बात सामने आती है कि वो भारत का नागरिक बाय बर्थ नहीं है, तो उसका जो एप्लीकेशन है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे केसेस देखने को मिलते हैं कि चूंकि हमारा बॉर्डर जो है नेपाल के साथ, भूटान के साथ या फिर कहीं-कहीं बांग्लादेश के साथ भी खुला हुआ है, ऐसे में बहुत सारे इलीगल लोग हमारे देश में आ जाते हैं और जो भी नकली पहचान पत्र है वो बनाकर जो है भारतीय पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर देते हैं। लेकिन ऐसे में दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए कि भारत का जो अपना इंटेलिजेंस होता है, जो अपना खुफिया तंत्र होता है, वो इस बात का पता लगा लेता है। और अगर आप विदेशी पाए जाते हैं, अगर आप भारतीय नहीं हैं, तो यहाँ पे पूरा पूरा संभावना है कि आपका जो एप्लीकेशन है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पे गाइज, यहाँ पे दूसरा जो है मेन पॉइंट है जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आपको ध्यान रखना चाहिए, सस्पिशियस एक्टिविटी। अगर भारत सरकार को आपके जो है आ, तौर तरन या फिर आपके लक्षण सही नहीं लगे या फिर लगता है कि नहीं, अगर आप आ, जो है आप इस लायक नहीं है कि आपको पासपोर्ट दिया जाए, आपका बैकग्राउंड उतना अच्छा नहीं है, अगर आपका कैरेक्टर उतना अच्छा नहीं है, अगर आपका जो आस पड़ोस में आपका बिहेव सही नहीं है, तो उस बेसिस पे भी आपका एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट किया जा सकता है। क्योंकि भारत सरकार यहाँ पे कोई रिस्क नहीं लेना चाहती है कि वो एक ऐसे व्यक्ति को आ, passport दे जिसका जो स्थिति है वो संदेहास्पद हो और वो किसी तरीके का कोई इलीगल काम करे। तो ये आपको ध्यान रखना है कि आपका कैरेक्टर भी बहुत अच्छा होना चाहिए, आपके एरिया में, आपके लोकल मोहल्ले में, आपका गली मोहल्ले में आपका थोड़ा रुतबा है वो अच्छा होना चाहिए, आपका नाम खराब नहीं होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे तीसरा जो पॉइंट है वो है कि जिस वक्त अगर आप एप्लीकेशन करते हैं, किसी व्यक्ति ने नए पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया है, उसके अगर पाँच साल के अंदर अंदर भारत के किसी कोर्ट के द्वारा अगर उसको कम से कम दो साल की सज़ा दी गई है तो जो है वो पासपोर्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकता है। अगर वो पासपोर्ट के लिए अप्लाई करता है तो उसका जो एप्लीकेशन है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये आपको ध्यान रखना है, कोई भी व्यक्ति जिसको पाँच साल के अंदर अंदर कम से कम दो साल के लिए सजा हुई होगी वो जो है पासपोर्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमारा चौथा पॉइंट है, उसके बारे में बात कर लेते हैं कि वैसे लोग जिससे जो है किसी दूसरे देश की सुरक्षा को खतरा हो, जैसे कि मान के चले कि ठीक है आपने अपनी सज़ा पूरी कर ली, आप अब बिल्कुल जो है कोर्ट से बिल्कुल कन्विक्टेड हो गए, आप आप बाइज्जत बरी हो चुके हैं, लेकिन क्या पता कि आप बाहर जाकर भी कुछ वैसा क्राइम करने लगे। तो सरकार यहाँ पे बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहती है। सरकार चाहती है कि जो भी दूसरे देश हैं उनके साथ जो उनका रिश्ता है वो संबंध है वो अच्छा रहे और कोई भी भारतीय जाकर वहाँ पे कोई उल्टा पुल्टा काम ना करे। ऐसे में दोस्तों अगर आप जो है आपकी एक्टिविटी सही नहीं है तो जो है आपका आ, दूसरे देश के को खतरा होता को भापते हुए आपके एप्लीकेशन को जो है यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो अगला पॉइंट है वो है कि किसी ऐसे कारण से जिसके कारण जो है आपका उस कंट्री से किसी दूसरे कंट्री से भारत का दोस्ताना रवैया जो है, दोस्ताना रिश्ता है, वो खतरे में पड़ सकता है। अब इसका मतलब क्या हुआ, जैसे कि आ, कोई अगर जो कोई आ, बिल्कुल आ, कट्टर लोग होते हैं जो अपने रिलीजन को मानते हैं, अब हर जगह तो आपका रिलीजन नहीं चलेगा, कहीं कहीं दूसरा देश भी है जहाँ दूसरा रिलीजन चलता है। तो ऐसे में आपके बैकग्राउंड को देखते हुए आपका जब वेरिफिकेशन होगा तो उस समय अगर आपका ऐसा बैकग्राउंड कुछ पाया गया कि आप जो है दूसरे धर्मों का सम्मान नहीं करते हैं, आप जो है बड़बोले टाइप के हैं, तो उस बेसिस पे भी आपको जो है आपका एप्लीकेशन वो रिजेक्ट किया जा सकता है। उसके बाद दोस्तों अगला जो पॉइंट है छठा नंबर का, वो जो है काफ़ी खतरनाक है और इस पे आपको ध्यान रखना चाहिए कि वैसा कोई भी व्यक्ति जिसके ऊपर अरेस्ट किसी कोर्ट के द्वारा अरेस्ट वारंट, उसके ऊपर अरेस्ट वारंट या फिर सामान या फिर उसको देश छोड़कर भागने पे रोक लगाई गई है, उसके ऊपर अगर लुक आउट नोटिस जारी हो गया है, ऐसी स्थिति में आप जो है पासपोर्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आप करते भी हैं तो आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा। बहुत सारे ऐसे लोग जो कि बैंकों से लोन ले लेते हैं, फिर लोन चुकाते नहीं हैं, वो अंडरग्राउंड हो जाते हैं, तो वैसे लोग जो है देश छोड़कर बाहर भागने के फिराक में रहते हैं। इसीलिए कोर्ट द्वारा जो है उनको समन जारी किया जाता है या फिर उनके खिलाफ लुक आउट नोटिस जारी किया जाता है। मतलब ये कि आप देश छोड़कर नहीं भाग सकते हैं। अगर आपका भी नाम लुक आउट नोटिस में है तो भी आप पासपोर्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट हो जाएगा।
ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सातवां नंबर है कि आप किसी कंट्री से डिपोर्ट नहीं हुए होंगे। ये जो उनके लिए है जिनका ऑलरेडी पासपोर्ट बन चुका है और अपने पुराने पासपोर्ट में किसी दूसरे देश में गए थे, अगर वो वहाँ से रिफ्यूजी पाए गए या फिर वहाँ पे अगर वो आ, आ, उनको वहाँ से इंडिया डिपोर्ट किया गया है, तो जो अगर वो जब तक वो जिन खर्चों पे इंडिया नहीं आए थे अगर वो खर्चों की भरपाई नहीं करते हैं, जैसे कि कोई भी अगर विदेश में फंस जाता है या फिर अगर वहाँ पे किसी गलत काम में वो पकड़ा जाता है तो भारत सरकार जो है उसको अपने खर्चे पे इंडिया लेकर आती है, फिर उसके बाद वो आज़ाद हो जाता है। लेकिन अगली बार जब आप नए पासपोर्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो जब तक आप उन खर्चों को जो कि भारत सरकार ने आपके ऊपर उठाए हैं अगर आप वो पूरा नहीं देते हैं तो यहाँ पे जो है आपका एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों आठवां पॉइंट है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, यह है passport will be not issued on public interest. वैसे लोग जिनको यहाँ की पब्लिक पसंद नहीं करती है, जिनका नाम खराब है, जो काफ़ी बदनाम हो चुके हैं, स्पेशली पॉलिटिशियंस लोग ऐसे होते हैं, तो उनको भी है जो उनका भी जो एप्लीकेशन है वो भी ऐसे ही रिजेक्ट कर दिया जाता है, या फिर उनको जो है बहुत सारे कंट्रीज जो है वो वीज़ा नहीं देती है। मतलब ये कि जिनका पब्लिक इंटरेस्ट में अगर आपका नाम है, अगर आप शांति भंग के आरोपी पाए गए हैं, कभी आपका कोई चालान वगैरह हुआ है, तो उस स्थिति में भी अगर आपकी ऐसा कोई दोष आपके ऊपर पाया जाता है तो यहाँ पे संभावना है पूरी पूरी जो आपका जो पासपोर्ट का जो एप्लीकेशन है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। सो दोस्तों ये था टोटल आठ ऐसे महत्वपूर्ण मुद्दे, ऐसे आठ, आठ महत्वपूर्ण बिंदु जिसके बेसिस पे लोगों के पासपोर्ट को, एप्लीकेशन को है रद्द कर दिए जाते हैं और दोबारा उनको जो है पासपोर्ट अप्लाई करने का जो उनको आज़ादी है वो उनसे छीन लिया जाता है। सो दोस्तों आपको इन बातों का ध्यान रखना चाहिए कि हमेशा अपने कैरेक्टर को, अपने जो आप, आपका जो इमेज है उसको साफ सुथरा रखें, तभी इन फ्यूचर आप विदेश जा सकते हैं, आप अपना पासपोर्ट बनवा सकते हैं। इससे संबंधित दोस्तों अगर आपके मन में कोई और प्रश्न है, कोई और क्वेश्चन है, तो बेशक आप मुझे जो है आप मुझे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। मुझे बहुत खुशी होगी आप सभी के सवालों का जवाब देने में। तब तक दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में, रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। जय हिंद।